एक बड़ फी से मेरे नियोजी टीचर नियूज 2.0 में आप सभी सिक्षक सांतियों का स्वागत है आई देखते हैं सिक्षकों के लिए अपडेट आपको बता दें कि अगर आपके बिद्याले में बच्चों की उपस्तिती 75% है तो आपके बिद्याले में परखंड सिक्षक पतादीकारी के द्वारा जांच किया जाएगा अगर उससे जादा है तो जीला अस्तरिय करम पतादीकारी द्वारा जांच किया जाएगा और उससे भी जादा है तो राज के द्वारा जांच किया जाएगा तो फूरी जनकारी के लिए वीडियो को अंतक जहूँ देखे उ पे स्क्रीन पर इस पत्र को देख रहे हैं जिला का पतादीकारी सीता मणी के दोरा ये पत्र जारी किया गया जिसका पत्रांग है 361 और बता दें कि यह विशाय दिया हुआ सिक्षा विवाक दोरा संचारित विभीन लाभुक अधारिक्त योजनाओं के पात्र लाभुकों को विवरन मेगा सब्ट पोटर पो अप्लूट करने के संबंद में विशे सची उसा नोडल पतादिकारी डीबी टी को संग बियार पठना पत्रांग है 753 अदोहां स्ताक्षरी कर जाले पत्रांग 344 और दिनांग 1510-2022 यहां पर आप देख रहे हैं उप्युक्त विश्यक परसंग के अधीन पत्र के आलोग में अदोहां स्ताक्षरी कर जाले के पत्रांग 344 और दिनांग 1510-2022 दोहरा आपको विभीन लाभुक अधारित योजनाओं के तहत मिलने वाले लाभुक के लिए नामित नमांकन तीथी से 30 सितंबर तक 75% उपस्थी ती वाले लाभुकों को लाभवांतित कराये जाने के लिए आपको विद्याले वार सुची उपलब्द कराने है तु सिमा दिया गया था लेकिन उस समय सिमा में उपस्थिती सुची उपलब्द नहीं कराये गया है आदेश दिया गया था मुख्याले अथ्वा छेतरिये प्रदिकारियों दोरास्तर्ज विद्यालों का अवचक निरिक्षन के दरान चात्रों की उपस्थिती 50 से 60 परतिसात र आए गये आंकडों में भी परिलक्षित हो रही है बढ़नित इस्थिती के लाभुक आधारिक योजनाओं के लिए मेधार स्वप्त है पोटल पपचातर परतिसात उपस्थिती वाले लाभुक का वीवरन अपलोड करने के संब्द में निमलिखित निर्देश दिये जा रह जिस बिद्याले में निदिश्ट अवधी अंतरगत 75 परतिसात उपस्थिती वाले लाभुकों की संख्या 60-75 तक है उसका सत्यापन द्वारा परखंड अस्तरप किया जाएगा यानि आपके विद्याले में अगर 60-75 परसेंट उपस्थिती रहती है तो उस विद्याले का सत्यापन आपको परखंड सिक्षा पतादिकारी बियो करेंगे और आपके परभार वाले परखंड अंतरगत विद्याले में निदेश्ट अवधी अंतरगत 75% उपस्थिती वाले लाभुकों की संख्या 75% से अधिक है उसका सत्यापन जीला अस्तर पर सिक्षा भी भाग के पतादिकारी द्वारा किया जाएगा यानि अगर आपके विद्याले में 75% से अधिक उपस्थिती है तो जीला के पतादिकारी द्वारा उसका सत्यापन किया जाएगा और जाच भी करते हुए सत्यापन किया जाएगा आपको निर्देश दिया जाता है कि 75% से अधिक उपस्थिती वाले विद्याले के सुची अधोहास्ताक्षरी कर जाले को विहित परपत में दिनांक 29-2022 तक उपलब्द कराना सुनिशित करें तो एक तरफ सरकार दवा करती है कि 75% उपस्थिती आपके विद्याले में रहना चाहिए और जिसका 75% उपस्थिती होगा उन्ही बच्चे को सारी सुविदा मिलती है अगर उससे कम रहती है तो उनको चात्रविर्ती पोसा की सुविदा नहीं मिलती है और सरकार एक तरफ दवा कर रही है कि अगर उतना 75% आपके विद्याले में उपस्थिती है तो आपका जाच किया जाएगा और उसका सत्यापन परखंड सिक्छापतादी कारी से किया जाएगा अगर उससे ज्यादा है तो आप जीला अस्तर ये टीम द्वारा जाच करते हुए सत्यापन किया जाएगा तो एक तरह से सिक्छकों को यह परसान करने का साजी से तो वीडियो में इतना ही वीडियो में लाज तक बने आने के दन्याबाद वीडियो को जासे यह से करें